आसमान में दिखने वाले इन सितारों की हर बात रोमांचक और निराली है। इन सितारों से बने आकार भी कभी कभी तो हमें हैरान कर देते हैं कि कैसे कुदरत इतनी सटीकता से इन सितारों को आसमान में बसाती है। सितारों के इन आकारों को हम नक्षत्र कहते हैं और इन्हीं नक्षत्रों में से एक है Saptarishi यानी the big dipper. इस नक्षत्र का अलग अलग सभ्यताओं में बहुत महत्व रहा है और इसके वैज्ञानिक तथ्य भी बहुत ही अद्भुत हैं। तो आइए जानते हैं Saptarishi नक्षत्र के बारे में। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है हितेश शर्मा और आप देख रहे हैं हमारा YouTube channel Golden Vision. और प्लीज़ आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि ये वीडियो अंत तक ज़रूर देखें ताकि आपको इस वीडियो से मिलने वाली पूरी जानकारी प्राप्त हो। और याद से हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल पे भी क्लिक करें ताकि आपको हमारे भविष्य में आने वाले वीडियोस के अपडेट्स प्राप्त हो सकें। तो आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं। Saptarishi आसमान में सबसे आसानी से नज़र आने वाले नक्षत्रों में से एक है। यह नक्षत्र आसमान के उत्तरी गोलार्ध में स्थित है। Saptarishi का वैज्ञानिक नाम the big dipper है और इसका जिक्र हमें दुनिया के अलग अलग सभ्यताओं और धर्मों में मिलता है और इसे कई अलग अलग नामों से भी जाना जाता है, जैसे कि the plough यानी एक हल, the great wagon यानी एक गाड़ी और सौसेपन यानी एक बर्तन। आसमान में तारों के किसी समूह को किसी स्वरूप में सबसे पहली बार इसे ही देखा गया था। Saptarishi यानी the big dipper और उर्सा मेजर में अक्सर लोगों को ये भ्रांति हो जाती है कि ये एक हैं, जबकि ये दोनों अलग हैं। उर्सा मेजर दरअसल एक बड़ा नक्षत्र है और आसमान के एक बड़े खंड को भी उर्सा मेजर कहा जाता है, जबकि Saptarishi यानी the big dipper उस खंड में नज़र आने वाले सबसे चमकदार सितारों से बना एक नक्षत्र है। इस नक्षत्र में नज़र आने वाले तारों को सात ऋषियों के नाम दिए गए हैं, इसलिए इस नक्षत्र को Saptarishi कहा जाता है। इन सब तारों को जो ऋषियों के नाम दिए गए हैं, उन सब के नाम, उन तारों के वैज्ञानिक नाम और उनकी पृथ्वी से दूरी के साथ इस प्रकार हैं। ऋषि भृगु एटा उर्सा मेजोरिस 104 प्रकाश वर्ष, ऋषि वशिष्ठ जेटा उर्सा मेजोरिस बयासी दशमलव चौरासी प्रकाश वर्ष, ऋषि अंगिरस एप्सिलॉन उर्सा मेजोरिस बयासी दशमलव बावन प्रकाश वर्ष, ऋषि अत्रि डेल्टा उर्सा मेजोरिस अट्ठावन दशमलव इकतालीस प्रकाश वर्ष, ऋषि पुलत्स्य गामा उर्सा मेजोरिस तिरासी दशमलव सत्रह प्रकाश वर्ष, ऋषि क्रतु अल्फा उर्सा मेजोरिस एक सौ तेईस प्रकाश वर्ष, ऋषि पुलाहा बीटा उर्सा मेजोरिस तिहत्तर दशमलव पचहत्तर प्रकाश वर्ष।
Saptarishi का प्राचीन काल से ही बहुत महत्व रहा है। ये पुराने मुसाफिरों को रास्ता दिखाने का काम करता रहा है। इसके दो सितारे ऋषि पुलाहा बेटा मेजोरिस और ऋषि क्रतु अल्फा मेजोरिस से सीधी रेखा में देखा जाए तो वहाँ हमें दिखता है ध्रुव तारा यानी the pole star, जो हमेशा एक ही जगह पर स्थित रहता है और उसी की मदद से पुराने समय में मुसाफिर अपना रास्ता खोजा करते थे। वैसे ये नक्षत्र जैसा दिखता है हमेशा से वैसा नहीं था और आगे भी नहीं रहेगा। मेरा मतलब है इस नक्षत्र का आकार हमेशा से बदलता रहा है, जो कि इस एनिमेशन में आप देख सकते हैं कि कैसे the big dipper यानी Saptarishi ने अपना आकार पिछले एक लाख वर्षों में बदला है और कैसे अगले एक लाख वर्षों में इसका आकार बदलेगा। हमें नज़र आने वाले सितारे हर समय अपनी जगह बदलते रहते हैं, क्योंकि आसमान में दिखने वाली हर चीज़ एक नियमित गति पे चल रही है। हमारा सूर्य भी एक नियमित गति से चल रहा है और हमारी आकाश गंगा के केंद्र यानी हमारी आकाश गंगा के मध्य में स्थित एक विशालकाय ब्लैक होल के चक्कर लगा रहा है और बाकी सितारे भी एक नियमित गति पे इस ब्लैक होल पे अपनी अपनी गति से चक्कर लगा रहे हैं। आमतौर पे जो सितारे आकाश गंगा के केंद्र के नज़दीक होते हैं वो धीमी गति से उसका चक्कर लगाते हैं और जो दूर होते हैं वो तेज़ गति से उसका चक्कर लगाते हैं। मतलब सितारों की आकाश गंगा के चक्कर लगाने की गति अलग-अलग होती है, जिससे पृथ्वी से देखने पर वो अपनी जगह बदलते प्रतीत होते हैं। तो हमें सितारों के चलने के ये बदलाव कभी नज़र क्यों नहीं आते? इसका जवाब है क्योंकि हमारा सूर्य आकाश गंगा के केंद्र के चक्कर लगाने के लिए लगभग 22 करोड़ 50 लाख वर्ष का समय लेता है। बाकी सितारे भी करोड़ों साल का समय लेते हैं आकाश गंगा का चक्कर लगाने के लिए। इसलिए ये बदलाव हमारे हिसाब से बहुत ज़्यादा समय लगाते हैं होने में। जब से मानव सभ्यता प्रकाश में आई है, सूर्य केवल इतना ही चला है अपने रास्ते पर आकाश गंगा का चक्कर लगाते हुए पिछले लगभग दो लाख वर्षों में। मतलब हम सब ने इस ब्रह्मांडीय समय की केवल एक बहुत छोटी सी छवि मात्र ही देखी है। तो देखा आपने कितना अद्भुत है ये ब्रह्मांड और इसके तथ्य। और भी ऐसी जानकारियों के लिए बने रहिए हमारे चैनल पे। और वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करें और कमेंट करें और अपने सुझाव दें। मेरा नाम है हितेश शर्मा, आप देख रहे थे हमारा यूट्यूब चैनल Golden Vision. नमस्कार दोस्तों।